जय माता दी, राम राम, कैसे हो आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। सुबह का टाइम है, दस तारीख है, दस जनवरी आज। और आज धूप आ चुकी है, बहुत अच्छा सूरज भगवान जी बहुत अच्छी तरह से दिख रहे हैं और हमारा गांव कितना प्यारा लग रहा है। और पर अभी लगता है जैसे मौसम विभाग वालों ने आज फिर बोली है बारिश कि बारिश हो सकती है। और ये देखिए साफ मौसम है और ठंड तो बहुत है, लेकिन चलो आज सूर्य भगवान का मुंह तो देख लिया इतने दिनों बाद। तो मैं और हनी जा रहे हैं यहाँ पे दाड़ला, क्योंकि हमारे पास हमारा जो गैस चूल्हा है ना वो हो चुका है ख़राब। ख़राब क्या मतलब चलता तो है ना, पर वो बहुत लीकेज होती है उसमें गैस की। तो थाले नहीं बिछाना है तो ये इसलिए फोई बचाया थाले। जो जो के लिए हो रहा है बिस्तर। वो जो जूरी अम्मा मेरा बिस्तर हुआ है, अम्मा एलो जी जो जो चाची। <laughs> ये पुराना था ना, ये इसके लिए रखी हमने रजाई, बहुत पुरानी थी ये, मतलब अंदर से होगी ये, बाहर से इसका कवर धोते रहेंगे। जोजू चलो चलना तूने, जोजू जोजू चलो जाना मम्मा जाना। तो ये देखिए ये चूल्हा है, इसको इतने पानी से इसको हम ठीक करवाएंगे और एक काम और करवाएंगे। एक और काम था, वो पता नहीं क्या काम था। इसको हमने धोया है अभी। और इसमें एक ये नीचे वाला जलता नहीं, मतलब ये वाला नहीं, इसमें ये वाला पोर्शन ये भी पड़ेगा और एक ये इसका ये वाला भी लगेगा। बेचारी सारी हिल गई है। मेरी शादी को लेके आया था मेरा भाई, बहुत अच्छी, मतलब इसका जो स्पॉट है ना वो बहुत अच्छी है। हम्म, चल पास के कागज उंदे नीला जब आएगा। जोजू इतनी बड़ी होगी इसकी सोने के। ये हम जा रहे हैं तो ये घर पे कोई नहीं है अभी। मैं आपको नहीं पार रहा तीजू के साथ।
अगले कमरे ते पूरी
सच है तो तेरा कागज अब लेके आया। तो अभी बस हम लोग निकल रहे हैं अभी अभी। क्या हाँ एक ही दूजी दूजे खेती ले आना। और दूध छोड़ने की मशीन में थोड़ी सी दिक्कत है। तो बस अभी हम लोग बस ऐसा मन कर रहा है जैसे यहीं पे खड़े हैं। और हनी के पापा गए हैं जंगल में, बडेरा है आज हमारे, जैसे हर छठे महीने हम सभी देवताओं को पूजते हैं, तो मंडोर देवता हमारा इष्ट है यहाँ पे, तो उनकी पूजा जंगल में ही होती है। जंगल में उनका मंदिर है, वहीं को ले जाते हैं सारा सामान, चावल खिचड़ी बनाते हैं वहाँ पे, दालें। और लोहड़ी के बाद नहीं होती पिछली पूजा। हाँ नीला लिफाफा होना का से गड़िया कागज। मैं बीच बीच में अपनी भाषा इसलिए बोलती रहती हूँ, बहुत सारे लोग पसंद करते हैं इस चीज़ को, जो मेरे अपने यहाँ के Himachal के अपने तो सभी हैं, ऐसा मत समझना। अपने का मतलब खुद जो यहीं के हैं Himachal के, जो हमारे लोकल लैंग्वेज समझते हैं। तो बस ये। और पशुओं को अभी ग्यारह बज गए हैं, अभी हम लोग जस्ट निकल रहे हैं। हमने एक डेढ़ घंटा ज़्यादा साथ दो घंटे और आके हमने पानी पिलाना पशुओं को। तो हनी के पापा वहाँ पे गए हैं, उन्होंने मतलब हर घर से एक आदमी चाहिए होता है, हम वैसे भी पुजारी हम ढोर देवता के, तो वो वहाँ पे गए और मैं हनी जा रहे हैं क्योंकि आज घास कुछ नहीं आएगा बारिश की वजह से, इतनी ज़्यादा बारिश हुई है। तो चलो लेके चलते हैं आपको भी और दिखाते हैं थोड़ा, पता नहीं यार रोड कैसा होगा यहाँ, थोड़ा सा कच्चा है ना तो स्किट होती है गाड़ी बहुत ज़्यादा।
तो चलो। तो अभी मैं चल पड़ी हूँ और ये देखिए थोड़ी थोड़ी धूप आ चुकी है। हन्नी आगे चला गया था वो चूल्हा लेके और ये देखो गाँव वालों के पशु। ऐसे कम मेरे भी ऐसे ही हो गए हैं, सबके हो गए हैं ऐसे थोड़े थोड़े ना ऐसे डाउन जैसे। तो आज इन्होंने चार पाँच दिनों बाद धूप देखी पशुओं ने तो ऐसा होता है और सारे उपले सबके भीग गए हैं और ये आशुर के गहने उस उनका घर है। और धूप इतनी अच्छी लगती है ना और बहुत ज़रूरी काम थे एक दो काम तो मैंने सोचा कि इनको करवा ही लेते हैं, जा आते हैं फिर, क्योंकि बारिश का काम तो और होना था कुछ नहीं। तो ये मीना का घर है, पहुँचने वाली हूँ मैं। खबर वो बेचक बर्फ़ उतनी नहीं पड़ी थोड़ी थोड़ी है ऊपर भी पड़ी इतनी नहीं पड़ी नहीं। चल तो छोड़ी। आ गड़ी जो नहीं सीना। ते आपू गल नहीं। चल। चल। आई जाओ बाबू बैठ जाओ। बस चल। और अभी हम लोग चल पड़े हैं और बस मेन रोड में मैं खुद चलाती हूँ कहीं कहीं इसका सहारा हो जाता है मुझे हन्नी का ना कहीं कहीं पे गाड़ी चलाने का। तो ये देखिए हमारे रोड इस तरह से हो जाते हैं और आगे शीशा थोड़ा सा साफ़ रह गया करने को मेरी साइड का। तो ये देखिए सूर्य भगवान जी कितने प्यारे लग रहे हैं। शीशे के ऊपर बूंदे हैं पानी की इसके बीच में से कितना सुंदर लग रहा है ना। और बस यही है मतलब हमें छो, छोटा मोटा काम भी करवाना ना तब भी हमें घर से दूर ही जाना पड़ता है। हमारे बस एक ही सुविधा नहीं है जैसे काम कुम करवाने की सामान लाने की बाकी हमारे लकड़ियाँ घास पानी की कोई कमी नहीं है। जो जीने के लिए चाहिए वो तो है लेकिन जो सब दुकान से आना है वो भी जीने के लिए ही होता है सामान पर ये है कि चलो हमें थोड़ा दूर जाना पड़ता है। और देखिए सामने पहाड़ियाँ से खिल चुकी हैं धूप लगने से ऐसे हो जाता है जैसे मतलब धो के रखा हो किसी ने पहाड़ियों को तो ये घनागू हम पहुँच गए हैं। और यहाँ पे थोड़ी थोड़ी बर्फ़ टिकी थी, ज़्यादा तो नहीं, पर थोड़ी थोड़ी टिकी थी। ये घनागू के पास ही है ये घर। और कच्चा रोड है हमारा तो यहाँ पे गाड़ी थोड़ा धीरे धीरे लेके जानी पड़ती है। और अगर मिट्टी वगैरह हो ना, तब तो और भी हो जाती है, स्किट होती है गाड़ी। अगर मिट्टी और बारिश हुई हो, बस टायर टायर चारों तरफ़ को घूमते हैं। तो यहाँ पे हमारे पशुओं की डिस्पेंसरी है और अभी हम पहुँचने वाले हैं घनागू में। तो ये देखिए, ये हमारा पंचायत घर है यहाँ पे, बैंक भी यहीं पे है।
और ये देखो तो चलो। देखिए, हम गनागू क्रॉस कर रहे हैं अभी और आपको मैं थोड़ा सा दिखाऊँगी यहाँ पे। बर्फ़ वैसे पिघल चुकी है, कोई बर्फ़ का वैसे, वैसा नामो निशान है लेकिन यहाँ पे हमारे गाँव से भी ज़्यादा ठंडा एरिया है, यहाँ वाला जो है, ये स्कूल है बच्चों का। और थोड़ी थोड़ी टिक्की आगे जैसे देखते हैं, अगर थोड़ी दिखेगी। हाँ कहीं कहीं ज़्यादा टिकी है नहीं, वैसे यहाँ पड़ी नहीं।
बर्फ़ नहीं है।
वो सामने पहाड़ी है, वो पता नहीं कौन सी पहाड़ी है भाई, वहाँ पे पड़ी है, ऊपर।
बारह सौ
आराम से आराम से आराम से आराम से आराम से आराम से। चलो जी। और ये देखो ऊपर पहाड़ियों में थोड़ी थोड़ी टिकी है, ज़्यादा नहीं है। और यहाँ पे बहुत रुकती है, जब बर्फ़ पड़ती है तो पिछले एक साल में जब स्टार्टिंग थी मेरे यूट्यूब की तो यहाँ पे मैंने हाँ अब ना फैक्ट्री की वजह से यहाँ बर्फ़ बहुत कम टिकती है।
ये फैक्ट्री की वजह से नहीं है।
देखो सबसे ज़्यादा ठंडा एरिया है इस साइड। और पता नहीं कब तक ये धूप आज भी, कब जैसे बादल आ जाएँ। और बस थोड़ा सा आगे मैं और दिखाऊँगी आपको जो यहाँ पे पानी का छोटा सा तालाब है, वो बहुत सुंदर लगता है। रुक थोड़े आगे दे जा रहे हैं। एकदम दे दूँ आजकल से कॉपीराइट। ये देखो यहाँ पे। तो भाई यहाँ पे तो लोग आते थे यहाँ पे मतलब दूर दूर से आते हैं लोग देखने यहाँ पे बर्फ़, लेकिन अब नहीं हुई यहाँ पे, नहीं है। सामने है थोड़ी थोड़ी सी, वो देख सकते हैं यहाँ पानी का तालाब।
ये देखो तो भी रोक।
ये देखो पानी के साथ साथ थोड़ी थोड़ी टिकी है। चलो अभी हम आपको मिलेंगे दाड़ला जाके, जो हम काम करवाने चले पहले वो करवा के आते हैं, फिर बाद में होगी और यहाँ पे शूटिंग जो भी करना होगा बाद में देखेंगे। चलिए जय माता दी। ये सामने थोड़ा सा दिख रहा है। और अभी हम दाड़ला पहुँचने वाले हैं। हम दाड़ला से थोड़ा सा पीछे हैं और पार दूर सामने पहाड़ियों के ऊपर बर्फ़ पड़ी हुई है, वो टिक गई है, वहाँ ज़्यादा हाइट है तो वहाँ पे टिक गई। यहाँ पे पता नहीं खंडधार बोलते हैं यहाँ पे, दाड़ला से सामने जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पे। और अभी हम निकल चुके हैं, झरने के पास पहुँच गए। यहाँ पे बहुत अच्छा खाना मिलता है, काफ़ी लोग रुके होने यहाँ पे, कभी शिमला मनाली अगर गए होंगे इस रोड पे, ये एन एच है हमारा 205, तो वो सामने दिख रही है। मतलब इस साइड हमारे अच्छे रोड हैं, कहीं कहीं पे जो मेन रोड है वो ठीक है, बाकी हमारे लोकल रोडों की तो हालत बहुत ख़राब है। और ये देखिए मैं आपको बर्फ़ दिखा रही थी कि दूर सामने पहाड़ियों पे ना बर्फ़ पड़ी हुई है, और इस बार हमारे नहीं पड़ी यहाँ पे, हमें बहुत शौक़ था। अच्छा तो मैं पहुँच चुकी हूँ यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे करते हैं गैस चूल्हे ठीक, और गाड़ी लगाई है साइड में हमने, तो यहाँ पे होते हैं हर चीज़ की रिपेयर करते हैं ठाकुर बर्तन भंडार। पूरे दाड़ला में एक ही शॉप है जहाँ पे जो है ये इन चीज़ों का काम होता है। तो यहाँ पे पहले भी और ग्राहक थे।
तो ये देखिए हमारे चूल्हे की बारी आ गई। ये पहले दो तीन चूल्हे और थे। तो इसमें बहुत सारा जो जंग जैसा होता है ना, वो भर गया था इसमें। और पुरानी चीज़ें फिर भी बहुत अच्छी होती हैं। ये बोल रहे थे कि आज ना, आज के टाइम में आपको जैसे इसकी ये चीज़ वो है ना, वो नहीं मिलेगी, सपाट बोलते हैं ना। तो और इसमें अंदर पाइपों में जंग भर गया था, चूल्हा इसका एक बिल्कुल भी नहीं चलता था। और हाँ पूरे दालना में, पूरी मार्केट में मतलब हमारे एक ही शॉप है, जैसे ये मधाने, पंखे, कुकर, छत्ते और ये अपने गैस चूल्हे ये ठीक करते हैं, उनकी एक ही शॉप है यहाँ पे, उनके पास काफ़ी काम है, बहुत अच्छा काम है। तो ये देखिए मैं यहाँ पे ये देख रही थी इट्टी पीसने की जो मशीन है ना, मैं एक चीज़ लाना भूल गई, जो इसमें वो छोटी सी एक लगती है ना, मेरे पास है ये मशीन, वो लाना भूल गई उसका पुर्जा। बाकी दो छीटनू लेके आई थी मैं, और छोटी छोटी चीज़ें तो जो ज़रूरत की थी वो लेके आई थी। और एक हाँ एक मैं पूरियाँ बनाने की मशीन भी लेके आई हूँ छोटी सी, तीन सौ, साढ़े तीन सौ की है। तो ये चूल्हा बोल रहे थे, ये इतनी अच्छी है इसकी, इसका मटेरियल हर चीज़ ना इतनी अच्छी है कि आज के टाइम में ये चीज़ नहीं मिलेगी। अब तो ऐसे लगते हैं जैसे डुप्लीकेट है और इनकी उंगलियाँ देख सकते हैं आप। मशीन में गई थी, मैंने पूछा इनको, मैंने कहा, ये क्या हुआ था आपको अंकल? तो बोल रहे थे कि दिल्ली में ये काम करते थे और वहाँ पे ना मशीन में इनकी उंगलियाँ चली गई थी। तो ये चूल्हा मैंने रखा हुआ था, मैंने बोला, नया काहे को लेना भी, इसको ही ठीक करवा लेते हैं ना? ये ऊँचा बहुत है ये। और फिर हमारा काम चल पड़ेगा। और वो दूसरा चूल्हा बहुत गैस मतलब लीक होती थी उससे और वो बहुत बहुत ख़राब हो चुका था मतलब। आधी गैस हमारी ऐसे ही जाती थी। देखो कितना सारा लोगों का सामान पड़ा हुआ है यहाँ पे। और इनके पास ना सारा सामान था, पुराना पुराना ग्लास, कप, पुराने पुराने और जैसे जो धाम में यूज़ होते हैं चीज़ें तई थे बड़े बड़े कड़छ जैसे, वो सब कुछ था। अभी ये ठीक हो गया था, इसको जला के देख रहे थे। तो ये जल नहीं रहा था तो फिर इन्होंने फिर से इसकी रिपेयर करी। वैसे ठीक हो गया था तो इन्होंने पाइप में एक तार जैसी डाली, इतना सारा जंग निकला उससे। तो फिर ये तार ये देखो, ये वाली तार इन्होंने निकाली और ये डाली इसके पाइप में, गैस पाइप में तो फिर ये ठीक जलने लग गया था। मैंने कहा, घर आके इतना अच्छा जलाना है।
ये देखो तो बोल रहे थे, ये खुद बोल रहे थे कि ये इतना ख़तरनाक काम है, ये हमें ना बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार करके देना पड़ता है, क्योंकि ये ज़िंदगी और मौत का काम है। इसमें सिलेंडर, अभी कुल्लू में भी फटा सिलेंडर, मैं एक दिन कल मैं न्यूज़ सुन रही थी और पूरी बिल्डिंग ब्लास्ट हो गई। तो ये देखो इनकी उंगलियाँ, मैं पूछ रही थी इनको कि आपकी उंगलियों में क्या हुआ तो मशीन में चली गई थी। अच्छा हमारा काम हो चुका था, अभी हम थोड़ा सा मिठाई लेने रुके थे यहाँ पे तो गुलाब जामुन बोला था। हनी के पापा ने बोला मेरे को थोड़ा सा मिट्ठू लेके आना। तो हम उनके लिए भी लेके आए, मैं और हनी। और ये यहाँ पे ये शॉप थी और ये यहाँ पे हमारे थाना है यहाँ पे मतलब पुलिस स्टेशन है यहाँ पे। और उसके बाद फिर हम घर आ गए थे। तो अभी हम लोग पहुँच चुके हैं घर में और हनी गया पार सीधा गुआनी में। और इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो को एंड नहीं करा था। वो देखो जोजो को बहुत कुछ दिया। और ये तो मानता नहीं जब तक इसको अच्छा अच्छा खाने को ना मिले। तो बस अभी मैं कपड़े वगैरह चेंज करके फिर चले जाना मैंने काउ शेड में। कैसा लगा आपको आज का वीडियो बताना ज़रूर, लाइक करना, कमेंट करना, शेयर कर देना। और और जय माता दी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत सारी दुआएँ, बहुत सारा प्यार।